दोस्तों आज मेरे हाथ में दो फ़ोन है। इस फ़ोन का whatsapp आप देख सकते हैं, इसके whatsapp के home screen पे एक फ़ोटो लगा हुआ है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। देन इसको कोई भी देखेगा ना तो देख के चौंक जाएगा और सोचेगा कि यार मैं भी अपने फ़ोन का whatsapp जो है इसी टाइप का बना पाऊँ जिसके home screen पे जो है फ़ोटो लगा हो, देखने में काफ़ी जो है अट्रैक्टिव लगा है, देखने में काफ़ी जो है अट्रैक्टिव लगे। नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे अपडेट पे हम टच करते हैं तब भी जो ये फोटो दिख रहा है। यहाँ पे कम्युनिटी पे टच करते हैं तभी फोटो दिखता है, कॉल पे टच करते हैं तभी जो है ये फोटो जो है दिखता है। ये फोटो जो है हर जगह दिखता है जो कि काफ़ी सुंदर लगता है और home screen पे तो ये और भी बढ़िया जो है लगता है। वही दोस्तों यहाँ पे मेरा एक दूसरा फ़ोन है, इस फ़ोन का अगर मैं whatsapp ओपन करूँ तो इसके whatsapp में आपको कोई भी फ़ोटो जो है देखने के लिए नहीं मिलेगा। ये सिंपल साधारण सा whatsapp जो है आपको यहाँ पे दिखेगा, जो कि यहाँ पे उतना बढ़िया नहीं लगता है। यहाँ पे इस whatsapp को कोई भी देखेगा ना तो सोचेगा कि यार ये सिंपल whatsapp है। अब मैं चाहता हूँ कि इसके whatsapp पे भी जो है फ़ोटो लगाऊँ इस तरह से, जिस तरह से यहाँ पे लगा हुआ है ना ठीक इस तरह से लगाए, ठीक है। तो ये हम कैसे लगाएंगे जानने के लिए आपको वीडियो अंत तक देखना होगा। अगर आप ये वीडियो अंत तक देख लेते हैं तो बिल्कुल आप whatsapp को home screen पे फोटो जो है लगा सकते हो मेरे जैसा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जो वीडियो आप देख रहे हो उस वीडियो के नीचे देखोगे तो यहाँ पे आपको एक लाइक का बटन दिखेगा। तो क्या करना है, बटन दबा के वीडियो को आपको लाइक कर देना है। लाइक करना बहुत जरूरी क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है। तो इतना मेहनत करके मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को फुल सपोर्ट करें। तो यहाँ से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। कुछ स्पेशल थैंक्स देना चाहते हो तो यहाँ से दे दीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स है, इसमें आप लोग किस जगह से ये वीडियो देख रहे हैं उस जगह का नाम लिख के यहाँ पे आप लोग भेज दीजिएगा। इससे पता चलता है कि आप लोग कहाँ कहाँ से ये वीडियो देखते हैं। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि whatsapp के home screen पे आप photo कैसे लगाओगे। तो यहाँ पे तो आप देख सकते हो whatsapp को home screen पे फोटो लगा हुआ है और इस तरह से हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर खोलने के बाद यहाँ पे सर्च बॉक्स है, इसके ऊपर आपको टच करना है और यहाँ पे सर्च करना है D E S I N designer tools लिख के, ठीक है। जब डिजाइनर टूल्स लिख के सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन जो है आपको डिजाइनर टूल्स का देखने के लिए मिल जाएगा। तो मैं इसको इंस्टॉल जो है कर रहा हूँ, आपको भी जो है क्या करना है, इंस्टॉल करना है। मात्र पाँच से छः एम बी का ये एप्लीकेशन है और इसका नया अपडेट जो है अठारह अगस्त दो हज़ार चौबीस का आया है, जो कि हर फोन में काम करता है। यहाँ पे सेटेबिलिटी इंप्रूवमेंट किया गया इस ऐप के अंदर और बेटर यूजर सपोर्ट इंटर ये इम्प्रूवमेंट, यूजर इंटरफेस इम्प्रूवमेंट, ये सब जो है किया गया है नया अपडेट के अंदर। तो चलिए इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और जिस तरह से इस whatsapp के home screen पे यहाँ पे फोटो लगा हुआ है उस तरह से यहाँ भी जो है लगा के देखते हैं कि कैसा जो है दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहली बार ओपन करेंगे तो ये ऐप इस तरह से ओपन जो है हो जाएगा, ठीक है। अब नीचे की तरफ आपको तीन ऑप्शन दिखेगा, ऊपर की तरफ जो है कुछ ऑप्शन दिखेगा। तो आपको क्या करना है, नीचे वाला ऑप्शन में जो है लास्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आ जाना है। अब यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है मॉक ओवरले ये सब जो है देखने के लिए मिल जाएगा।
ठीक है। तो यहाँ पे इसको जो है हम छोड़ देते हैं, बाहर आ जाते हैं। पहले whatsapp में चलते हैं। ये रहा whatsapp, whatsapp खोल लिए, थ्री डॉट का जो ये ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर टच करके सेटिंग में चले जाएंगे। अब सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे जो चैट सेक्शन है इसके ऊपर टच करेंगे। गाइज यहाँ पे थीम का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आपको लाइट और डार्क का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको क्या करना है, इसको डार्क थीम में जो है यहाँ पे बदल देना है। तो हमारा whatsapp जो है यहाँ पे डार्क थीम हो गया। अब हम बैक आते हैं और जो एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है उस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। उसके बाद लास्ट वाला ऑप्शन पे टच करेंगे। उसके बाद ना क्या करेंगे, ये जो प्लस का आइकन दिख रहा है इस प्लस वाला आइकन पे टच करके अलाउ परमिशन इसको जो है दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे अलाउ देते, अलाउ ऑल, और गैलरी में आ जाता है। अब गैलरी में आ गए तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो है कोई भी एक प्यारा सा फोटो ले लेंगे। अपने गैलरी का कोई भी आप फोटो ले सकते हैं जो कि देखने में बढ़िया हो और ये जो है आपके whatsapp के home screen पे बढ़िया दिखे। तो मैं यहाँ पे ये वाला जो है ले लेता हूँ, ये वाला फ़ोटो ले लिए, ये वाला फ़ोटो यहाँ पे आ गया। अब इसको ऑन करेंगे, ऑन करते ही अलाउ मांगेगा तो यहाँ पे अलाउ दे देंगे। देखिए यहाँ पे इसको जो है यहाँ से ऑन करना है, बैक आना है। तो ये जो है बैकग्राउंड में हल्का हल्का दिखेगा, देख सकते हैं बैकग्राउंड में हल्का हल्का दिख रहा है। तो हल्का हल्का दिखेगा तो ये तो अभी हर जगह दिखेगा, देख सकते हैं यहाँ भी दिख रहा है, बैकग्राउंड में दिख रहा है। तो हम चाहते हैं कि हर जगह ये ना दिखे, आप, आप कहीं भी कुछ भी कीजिएगा ना तो ये बैकग्राउंड में अभी दिखेगा, लेकिन इसको हम हटाना चाहते हैं, ये नहीं चाहते कि हर जगह दिखे। तो हमको क्या करना है, सेटिंग वाला आइकन पे टच करना है, ठीक है। और उसके बाद ये रेशियो है ना, इसको फुल करना है ताकि बढ़िया से दिखे। अभी भी जो है आपको जो है हर जगह ये दिखेगा, बैकग्राउंड में हल्का हल्का हर जगह दिखेगा। तो इसको फुल करना है। फोटो इधर उधर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नीचे ऊपर, और ये साइड बाय साइड भी कर सकते हैं। तो इसको बीच में ही रहने देते हैं, सेंटर में ठीक रहेगा। नीचे के देखिए यहाँ पे ड्रॉ स्क्रीन परमिशन है, तो इसके ऊपर आपको टच करके कन्फर्म कर देना है। कन्फर्म इंस्टॉलर ऐप के अंदर जाना है और ये डिजाइनर टूल्स जो दिख रहा है इसको यहाँ से ऑन करना है। ये देखिए अलाउ मांग दिया, ओके मांग दिया, दे दिए। अब गाइस ये ऑन हो गया तो ये हर जगह अब नहीं दिखेगा। देखिए हम बैक आते हैं, अब ये यहाँ भी नहीं दिख रहा है और बैकग्राउंड में भी जो है कहीं नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, ये से सिलेक्ट ऐप का ऑप्शन जो है आया हुआ है, इसके ऊपर टच करेंगे और यहाँ पे whatsapp लिख के सर्च करेंगे। whatsapp आ गया, whatsapp यहाँ से हम ऑन कर देंगे, ओके। अब हम बैक आते हैं। अब गाइज यहाँ पे हमारा सेटअप कंप्लीट है। अब whatsapp खोलते देखिएगा उसके अंदर फोटो दिखेगा, ये देखिए। तो देख सकते हैं काफ़ी प्यारा जो है ये फोटो दिख रहा है और ये देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव भी जो है लग रहा है। तो इस तरह से आप whatsapp ke home screen pe photo जो है दोस्तों लगा सकते हैं। स्क्रीनशॉट लिए तो गायब हो गया, फिर आ गया देखिए। अब यहाँ पे ये इस तरह से आपका whatsapp दिखेगा ना तो कोई भी देख के चौंक जाएगा और सोचेगा कि यार ये whatsapp जो है मैं भी इस तरह से अपने फ़ोन का जो है बना लूँ, मैं भी अपना whatsapp जो है इसी तरह का जो है change कर लूँ। अब देखिए दोनों फ़ोन में जो है whatsapp ke home screen पे फ़ोटो जो है अब दिखने लगा। तो इस तरह से आप whatsapp को home screen पे फ़ोटो जो है लगा सकते हैं। गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जुड़ा कोई सवाल है नीचे बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।